इदर देश में कोरोना संकट को लेकर एक्षन में प्रधानमंत्री मोधी है आज एक बाद एक तीन बैठ के करेंगे प्रधानमंत्री मोधी कोरोना के हालात और आक्सिजन सप्लाई पर प्रधानमंत्री की बैठक है वाइरिस की दूसरी लहर को लेकर कड़े फैसले लिए जा सकते हैं इस बैठक में देश के सबसे प्रभावी राज्यों के सीम के साथ मंथन करेंगे प्रधार मंत्री वो राज्य जहां पर सबसे जादा इस वक्त केस रिकॉर्ड किये जा रहे हैं प्रभावी तरीके से और भी क्या कदम उठाने है ताकि जल से जल हालात पर काबू पाया जाए इन सबी मसलों को लेकर प्रधार मंत्री की इस बैठक में चर्चा होगी और चलिए अब आप ये समझ लीजे कि आज जो प्रधान मंत्री मोदी की बैठक एक के बाद एक होने वाली है इस मीटिंग में एजेंडा क्या रहने वाला है ग्राफिक्स के जरी आपको बताते हैं कि आज की बैठक का क्या एजेंडा होगा कोरोना के खलाफ ये जो मेराथान बैठक प्रधान मंत्री आज कर रहे हैं तो आप सबसे पहले आप समझ लीजे सुभे नौ बजे देश में कोरोना के जो मौझूदा हालात है इस पर समिक्षा बैठक होगी आज एक के बाद एक बैठक है क्या वक्त होगा और उस बैठक में क्या रूप रे देखा होगी क्या एजंडा होगा सुभे नौ बजे जो हालात है इसकी समिक्षा होगी ठीक सुभे दस बजे कोरोना से जो सबसे जादा प्रभावीत राज्य हैं उनके मुख्यमंत्रियों के साथ बाच्चित करेंगे समवाद होगा राज्यों में महमारी की जो मौझूदा सिती बनी हुई है इसकी समिक्षा की जाएगी और कैसे इस पर काबू पाना है क्या किया जाना है इन तमाम चीजों पर मन्थान इस बैठाक में किया जाएगा ठीक 10 बजे इस बैठाक के शुरॉत होगी और इसके बाद 12 बज़ कर 30 मिनट पर यानि 12 बज़े ऑक्सिजन मैनि पूरा जोर रहेगा और इस पर बात